हेलो दोस्तों and welcome back to another video. And आज की इस वीडियो में हम इंस्टॉल करने वाले हैं LJ- Inventory हमारे क्यूबी कोर सर्वर में। सो, सीधा स्टार्ट करते हैं हम इस वीडियो को। तो आपको आ जाना अपने ब्राउज़र पे एंड ये लिंक आपको मिल जाएगा LJ- Inventory का। ये बिल्कुल फ्री इन्वेंट्री है एंड ये ऑफिशियल रिलीज़ है जो आपको अभी आपके स्क्रीन पे दिख रही है। सो, ये हमारी इन्वेंट्री आपको मैं एक बार नीचे तक जाके भी दिखा देता हूँ कि इसका गिटहब पेज कैसा दिखता है। सो, आपको यहाँ पे आ जाना है एंड यहाँ पे आके इसको डाउनलोड कर लेना है। एंड जब आप डाउनलोड कर रहे हो तो आप यहाँ पे अगर नीचे देखते हो तो इसके इंस्टॉलेशन हमें स्टेप्स भी दिए गए हैं एंड इसके फीचर्स वगैरह भी आपको बताए गए हैं। तो ज़्यादा फीचर्स में नहीं जाएंगे हम, सीधा इसके इसको इंस्टॉल ही कर लेते हैं। सो ये यहाँ पे हो चुकी है डाउनलोड एंड इसको आपको एक्सट्रैक्ट कर लेना है अपने सर्वर में। तो मैं इसको सीधा यहाँ पे एक्सट्रैक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद थोड़ा सा इसको मैं रीनेम कर देता हूँ एंड रीनेम करने के बाद यहाँ पे एक चीज़ आती है कि हम यूज़ कर रहे थे अभी तक क्यूबी इन्वेंट्री एंड काफ़ी सारी स्क्रिप्ट्स में कॉल हो रहा था नाम क्यूबी इन्वेंट्री, पर अब हमने कोई और इन्वेंट्री की स्क्रिप्ट डाली है जो है LJ- Inventory. सो यहाँ पे जहाँ जहाँ क्यूबी इन्वेंट्री कॉल हो रहा है हमें वहाँ वहाँ LJ- Inventory कॉल करवानी पड़ेगी, तभी ये स्क्रिप्ट हमारे लिए चलेगी। सो ये है एक मेथड। या फिर एक और मेथड है कि ये जो LJ- Inventory है इसी का नाम आप अगर बदल के क्यूबी इन्वेंट्री कर देते हो एंड इसके अंदर भी जहाँ जहाँ जे एस में आता है LJ- Inventory उसको रिप्लेस करके आप कर देते हो क्यूबी इन्वेंट्री, तो ये वैसे भी वर्क करेगा। ये दो मेथड बता दिए, तो मैं आपको पहले वाला मेथड दिखा देता हूँ जहाँ पे हमें क्यूबी इन्वेंट्री को रिप्लेस करके बनाना पड़ेगा LJ- Inventory. यहाँ पे कुछ ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा आपका, आपको सिंपली यहाँ पे आ जाना है एंड आपको वी एस कोड ओपन कर लेना है। वी एस कोड ओपन कर लो या फिर आप ओपन कर सकते हो नोटपैड प्लस प्लस, जहाँ पे आपको ऑप्शन मिलता है कि काफ़ी सारी फाइल्स में एक बार में रिप्लेस करने का। तो यहाँ पे आने के बाद आपको क्या करना है, फाइल पे जाना है एंड ओपन फोल्डर करना है। ओपन फोल्डर करके आपको अपने सर्वर में आ जाना है। सर्वर में आके आपको रिसोर्सेज का फोल्डर सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपको आ जाना है सर्च में एंड सर्च में आने के बाद आपको सर्च करना है क्यूबी इन्वेंट्री। एंड जैसे ही मैंने यहाँ पे एंटर प्रेस किया, यहाँ पे हर जगह मेरे को दिख गया कि क्यूबी इन्वेंट्री कहाँ कहाँ है हमारे अभी सर्वर में। एंड आप यहाँ पे देख सकते हो contributing dot M D file को ज़रा इग्नोर करना है एंड बाकी जगह जो जो आपकी लुआ फाइल्स हैं एंड बाकी जो मेन मेन फाइल्स है वहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे हमें क्यूबी इन्वेंट्री लिखा हुआ है। सो, अब हम इसको रिप्लेस कर देते हैं यहाँ पे एल जे से, LJ- Inventory से। सो, यहाँ पे मैं इसको रिप्लेस कर देता हूँ एल जे एंड अब मैं ये वाला जो बटन है इसको प्रेस करूँगा एंड ये मेरे को बोलेगा कि ये हर जगह चेंज कर रहे हैं, तो मैं बोलूँगा कर दे एंड इसने हर जगह रिप्लेस कर दिया है। सो, ये था हमारा पहला मेथड। दूसरे मेथड में आपको क्या करना है, आप अगर चाहते हो कि आप हर जगह LJ- Inventory रिप्लेस ना करो तो आप सिंपली ये जो LJ- Inventory है इसको रिप्लेस करके क्यूबी कर दो। इसका नाम यहाँ से आप क्यूबी इन्वेंट्री कर दो एंड यहाँ पे इसके एच टी एम एल folder में जाके जे एस में जाके ऐप जे एस में जहाँ जहाँ एल जे है वहाँ वहाँ क्यूबी कर दो एंड एक बार ही चेक भी कर लो जैसे ये फोल्डर वाले मेथड से। सो आप ऐसे भी कर सकते हो। सो यहाँ पे मैंने कर दिया है सब कुछ, तो तो मैं अब इसको बस अपने किसी भी एक फोल्डर में डाल देता हूँ जहाँ पे ये अपने आप रन हो जाए, या फिर मैं इसको सीधा सर्वर सी एफ जी से रन करवा लेता हूँ। तो मैं यहाँ पे आया एंड क्यूबी के नीचे करवा लेता हूँ, इंश्योर LJ- Inventory, एंड यहाँ पे मैंने इसको कर दिया इंश्योर। तो अब अगले रिस्टार्ट में ये रन हो जाएगी। सो यहाँ से यहाँ पे आके मैं अपने सर्वर को एक बारी रीस्टार्ट कर लेता हूँ। इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले make sure to check out Zap hosting, जो है FiveM official hosting partner, and इनके हेल्प से आप अपना FiveM सर्वर होस्ट कर सकते हो सिर्फ पाँच मिनट में। एंड चेकआउट के टाइम यूज़ करना मेरा प्रोमो कोड, जिससे आपको मिलेगा एक अच्छा खासा डिस्काउंट। एंड ये सारी डिटेल्स आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में। अब बढ़ते हैं हम अपनी वीडियो में। सो यहाँ पे मेरा सर्वर रीस्टार्ट हो चुका है, तो अब सीधा चलते हैं हम अपने सर्वर में। सो, यहाँ पे आ चुका मैं अपने सर्वर के अंदर, एंड अगर अब मैं आपको LJ- Inventory ओपन करके दिखाऊं या फिर मैं आपको कहता हूँ सिर्फ टैब दबा के दिखाऊं, तो आप यहाँ पे देख सकते हो हमारी जो नई इन्वेंट्री है वो ओपन हो रही है। एंड इस इधर अगर आप किसी आइटम पे ओवर करते हो तो उसकी इन्फॉर्मेशन भी यहाँ पे डिस्प्ले हो रही है। अब मैं आपको कोई आइटम यूज़ भी करके दिखा देता हूँ एक बारी। सो यहाँ पे मैं स्पॉन कर लेता हूँ एक सैंडविच, एंड यहाँ पे आ चुका मेरे पास सैंडविच। एंड अगर मैं इसको करता हूँ अब यूज़, तो ये अच्छे से यूज़ हो जाएगा। सो, आप एक बारी अपने मेन सर्वर में डालने से पहले इसको टेस्टिंग सर्वर में ज़रूर डाल लेना एंड आप देख लेना इसमें क्या-क्या इश्यूज़ हैं, because काफ़ी सारे लोगों को इसमें थोड़े थोड़े टाइम बाद इश्यूज़ देखने को मिले हैं, जैसे ड्यूप हो रहा है चीज़ या काफ़ी और ग्लिचेस। अगर आप इसके गिटहब पेज पे जाके देखते हो तो आपको वो सारी चीज़ें इसके गिटहब पेज पे दिख जाएंगी कि एक्टिव इश्यूज़ अभी कौन-कौन से हैं। एंड फिर से मैं बोल रहा हूँ, अच्छे से टेस्टिंग करना अपने टेस्ट सर्वर में अगर आप ये इन्वेंट्री को अपने मेन सर्वर पे इम्प्लीमेंट कर रहे हो। एंड एक और चीज़ कि अगर आपने पहले अपना कोई सर्वर बिल्ड किया है एंड उसमें आपने क्यूबी इन्वेंट्री में काफ़ी सारे चेंजेस किए होंगे, फॉर एग्जांपल ऐप जे एस के अंदर आपने कोई आइटम ऐड करी होगी एंड या फिर इन्वेंट्री में आपने आइकन्स डाले होंगे, सो याद से अपने पुरानी इन्वेंट्री से वो आइकन्स उठा के इस वाली इन्वेंट्री में ज़रूर डाल देना, वरना वो आइकन्स किसी को शो नहीं होंगे यहाँ पे। सो, यही था मेरे साइड से एंड इस वीडियो में दोस्तों इतना ही। एंड जाने से पहले make sure to check out Zap hosting, जहां आप होस्ट कर सकते हो अपना खुद का FiveM सर्वर इनके गेम सर्वर होस्टिंग में, या फिर आप बाय कर सकते हो वी पी एस या फिर रूट सर्वर अगर आपको कोई एक बड़ा FiveM R P server है। एंड यहाँ पे आप मेरा प्रोमो कोड ज़रूर यूज़ करना, because उसमें आपको रिन्यूअल के टाइम एक अच्छा खासा डिस्काउंट मिल जाएगा मेरी तरफ से। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग, मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में।